सभी साथियों को क्रांतिकारी जय भीम। साथियों, मैं एडवोकेट सुजीत सम्राट आज फिर आपके बीच में लाइव हूँ छियानवे लोगों के लीगल अपडेट के लिए। कल भी मैंने आप लोगों को बताया था कि कितने लोगों की बेल हो चुकी है। आज भी मैं लीगल अपडेट के लिए आपके बीच में हूँ। तो आज कोर्ट में हम सारे लोग थे, तो आज काफ़ी लोगों की बेल हुई है और अब तक छियासी लोगों की बेल हो चुकी है। छियासी लोगों की बेल हो चुकी है अब तक। छियानवे लोग थे, छियासी लोगों की अभी तक बेल हो चुकी है। दस लोगों की बेल बकाया बची हुई है जो कल लगी हुई है हमारी। कल और परसों दो दिन के अंदर हम और काफ़ी लोगों की, जो दस लोग रह गए उनमें से कुछ लोगों की, सात आठ लोगों की बेल कराने में कामयाब रहेंगे। जो दस लोगों की बेल रह रही है मैं उनके नाम बता देता हूँ। बाकी सबकी बेल हो चुकी है। कुछ की हाई कोर्ट से हो चुकी है अट्ठाईस लोगों की, बाकी नीचे लोअर कोर्ट से सबकी बेल हो चुकी है। गुरप्रीत है, हरिपाल सिंह पंजाब से हैं, उनकी बेल नहीं हुई है अभी। बंटी हैं, सनौब भंगीराम पंजाब से हैं, इनकी बेल नहीं हुई है। सोनू है दिल्ली से, उनकी बेल नहीं हुई है, लगी हुई है कल। लखविंदर हैं, गुरजात सिंह, इनकी बेल नहीं हुई है। रामपाल हैं, सुरजीत सिंह, इनकी बेल नहीं हुई है। सुरेंद्र सिंह, करनैल सिंह, इनकी बेल नहीं हुई है। और रोशिंदर कुमार, विनय कुमार, चंद्रशेखर आज़ाद, ये दस लोग हैं जिनकी बेल नहीं हुई है। बाकी एक तीस सिक्स लोगों की बेल हो चुकी है। इनकी भी बेल हो जाती क्योंकि तीन चार रामपाल और लखविंदर तो डबल डबल ती, तीन तीन चार चार नाम हैं, तो उस चक्कर में ये कंफ्यूज रहा कि और लोगों ने लगा दी थी मगर उन लोगों ने नहीं लगा पाए। तो ये कल पांच बेल और लगी हैं, it means कि सारी बेल हो जाएंगी हमारी। और छियासी बेल अब तक हमारी हो चुकी हैं आउट ऑफ छियानवे में से। आज कोर्ट में काफ़ी लोगों के बेल बॉन्ड भी भरे गए, पहले भी काफ़ी लोगों के बेल बॉन्ड भरे गए हैं। आज भी लगभग सोलह सत्रह लोग छूटे छूटेंगे, रिहा होंगे। कल भी लगभग बाईस लोगों को रिहा किया जाएगा। ऐसे कंटिन्यू इस हफ्ते में मोस्टली पचानवे छियानवे लोगों को हम छुटाने में कामयाब होंगे।
ये एक लंबी लड़ाई थी और अभी लड़ाई बाकी है, क्योंकि अभी जो हमारे साथी हैं उनकी बेल होनी बकाया है। भाई चंद्रशेखर आज़ाद, विनय रतन सिंह, रोशिंदर, इन लोगों की बेल अभी होनी बाकी है और पूरी टीम लगी हुई है कि पहले इन लोगों की सबकी बेल हो जाए। जैसे कि चंद्रशेखर आज़ाद जी का वादा था कि पहले सब लोगों की बेल कर दीजिए हो जाए, उसके बाद मेरी बेल लगाना। तो एक बार इन लोगों की बेल हो जाएंगी, इनके जमानती लग जाएंगे, इनको घर पहुंचा दिया जाएगा, तो उसके बाद हम इन लोगों की जो हमारे साथी हैं, क्रांतिकारी साथी हैं, उनकी हम बेल लगाना का काम करेंगे। और हमें पूरी उम्मीद है कि कोर्ट से हमें न्याय मिलेगा जैसे अभी तक मिला हुआ है। और हम सभी साथियों को नब्बे के छियानवे साथियों को निकालने में कामयाब रहेंगे। साथियों साथियों सभी लोगों की मेहनत है, सभी जो वकील साथी हैं उन लोगों ने काफ़ी मेहनत की है। एम एस आर्य हैं, सूरज मोहन आर्य हैं, आज तो और भी काफ़ी एडवोकेट थे, संजय थे, राजवीर सिंह थे, शिवचरण पिप्पल साहब थे, विवेक गौतम और बहुत सारे तमाम एडवोकेट साथी की टीम थी, पूरी टीम आई हुई थी और सब ने बड़े ही टीम वर्क के साथ काम किया और आज काफ़ी लोगों के काफ़ी लोगों को छुटवाने का काम किया जो अभी छूटेंगे। तो साथियों दस लोगों की बेल नहीं हुई जो मैंने बताई है, बाकी सबकी बेल हो चुकी है। फिर भी अगर किसी को कोई कन्फ्यूजन है तो मेरा नंबर है, मैं नंबर बार बार आप लोगों को, मेरे पास नंबर है ही आपका, मेरे मेरा नंबर आप लोगों के पास है ही। मेरा नंबर है nine five eight two nine zero double five zero six. इस नंबर पे आप बात कर सकते हैं किसी भी जानकारी के लिए। और सभी लोगों की बहुत जल्दी हम छुटाएंगे, सबके ऑर्डर्स हमारे पास में हैं। मोस्टली सब लोगों की बेल हम जल्दी से जल्दी, और जो दस साथी हमारे बकाया बचे हैं उनकी हम बेल लेने में कामयाबी रहेंगे। तो साथियों, हम ये जंग जो थी ये बड़ी कठिन जंग थी। पहले दिन से ही, जब से इक्कीस तारीख से इक्कीस अगस्त दो हज़ार उन्नीस को रामलीला ग्राउंड में जो बड़ा एक आंदोलन था, उस आंदोलन में लाखों की तादाद में लोग आए थे और बाईस तारीख को जो छियानवे लोगों को जेल भेजा, तो बाईस तारीख से लेकर और आज तक और आगे भी जब तक सब लोगों की ये केस चलेंगे, हमारी पूरी team, legal team, Bhim army की पूरी लीगल टीम लगी हुई है और हम लोग कामयाब हो रहे हैं।
उन लोगों को छुटाने में, न्याय दिलाने में। तो साथियों, आपको जानकारी देनी होती है क्योंकि काफ़ी लोग इंतज़ार करते हैं, बहुत सारे लोगों के फ़ोन भी नहीं उठा पाते हैं क्योंकि आज पूरे दिन हम कोर्ट के अंदर थे, तो बहुत सारे भाई फ़ोन करते रहते हैं, शायद उनके फ़ोन नहीं उठ पाते हैं और उनको प्रॉपर जानकारी नहीं मिल पाती है। तो साथियों, बहुत सारे लोग देश में विदेश में चिंतित रहते हैं कि क्या हुआ उन साथियों का, तो कम से कम मेरी लाइव देखकर उनको पता लग जाता है कि आज कोर्ट में क्या हुआ और कितने साथियों को छुटाने का काम किया। छियासी लोगों की बेल हो चुकी है, दस लोगों बकाया हैं। कल भी कुछ लोगों की बेल लगी हुई है। लगभग दो दिन में हम सब लोगों की बेल लेने में कामयाब होंगे और फिर भाई चंद्रशेखर आज़ाद की हम बेल लगाएंगे, उनकी भी बेल हम लेने में कामयाब होंगे। साथियों, आप लोग, कुछ साथी ऐसे भी हैं जिन पे जमानती नहीं है, जो दूर के हैं, तो आप लोगों से मेरी गुजारिश है, मैं हर बार गुजारिश करता हूं आप लोगों से, दिल्ली वाले लोगों से, कि आप लोग बाहर निकलें और जमानती दें, जमानती बने उन लोगों के जिन लोगों के पास जमानती नहीं है। आज भी काफ़ी लोग आए थे तो उन्होंने जमानती दी, जमानत दी है उन लोगों की, आप लोग भी दें। और इस जो एक कारवा था, जो एक बड़ी लड़ाई थी, उसको जीतने में हमारा कदम से कदम, हमारे कंधे से कंधे मिलाकर साथ दें। साथियों, बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर की सोच को ज़िंदा रखना है तो हमें लड़ाई लड़नी पड़ेगी और मैं हर बार बोलता हूँ कि हमें कलम की लड़ाई लड़नी पड़ेगी, कलम के योद्धा बनाने पड़ेंगे। और हमारे पास में बाबा साहब कलम के योद्धा थे, मानव काशीराम साहब कलम के योद्धा थे। कलम के योद्धा हमें बनाने पड़ेंगे। जब तक हम कलम के योद्धा नहीं बनाएंगे, कलम के सैनिक नहीं बनाएंगे, जब तक बात बनने वाली नहीं है। आज साथी जितने भी लगे हुए थे उनकी कलम लगातार चल रही थी और उनकी कलम ने ही हम लोगों को ये जो छियासी लोग जो छूटे हैं उनको छुटाने का काम किया। साथियों, आप तक पूरी जानकारी पहुंच गई है और जैसे भी कोई नई अपडेट होगी तो मैं फिर दोबारा लाइव आऊँगा कल या परसों, तो फिर आपको अपडेट दी जाएगी। जय भीम, जय भारत, जय संविधान, जय नीली क्रांति, जय जय भीम आर्मी। साथियों।
आप सबसे अनुरोध है कि voice eighty five India को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट के जरिए अपने राय दें। साथ ही में बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हमारे नए वीडियोस की जानकारी आप तक सीधे पहुंचती रहे।